नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। मित्रों, रोज की तरह एक बार फिर हम लोग बात करेंगे 2 दिसंबर के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2074 मास चल रहा है मार्गशीर्ष का, तिथि शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है और शनिवार का दिन है। नक्षत्र है भरणी, योग है परिघ और करण है गर। तो ये तो बात रही पंचांग की। अब हम लोग चर्चा करेंगे राशिफल की। तो सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों को आज व्यापार में लापरवाही के चलते कुछ घाटा हो जाए, नुकसान हो जाए, ऐसी स्थिति है तो आपको अपने कार्यक्षेत्र में लापरवाही नहीं करनी चाहिए। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम मायने नमः मंत्र का 108 बार जाप कर लेना आपके हित में रहेगा। क्रोध करने से आप बचें। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों को आज की दिनचर्या में चोट चपेट, एक्सीडेंट और दुर्घटना की स्थिति बनती है, तो आज आपको थोड़ा सा सावधानी रखनी चाहिए। व्यापार व्यवसाय में नौकरी पेशा लोगों को परिस्थितियां सामान्य ही रहेंगी, जैसे दिन कल का गया था वैसा आज का रहेगा, कोई बहुत बदलाव की स्थिति नहीं आएगी। थोड़ा सा ध्यान रखिए एक्सीडेंट और हेल्थ को लेकर के। ओम भक्ति प्रियाय नमः मंत्र का 108 बार जाप कर लेना आपके हित में रहेगा। किसी की निंदा करने से आप बचें। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों को आज की दिनचर्या में बकाये धन की प्राप्ति के योग बहुत अच्छे बनते हैं, तो जहां कहीं भी आपका पैसा डूबा हो, अटका हो, आज आपको उसको प्राप्त करने का प्रयास जरूर करना चाहिए। श्री काल भैरवाष्टकम का पाठ करना आपके हित में रहेगा। मांसाहार के सेवन और प्रयोग से आप बचें। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों को आज आर्थिक लाभ मिले ऐसी स्थिति बनती है, तो कार्यक्षेत्र में थोड़ा सा ध्यान लगाएं। जहां कहीं से भी आपको पैसा मिलने की उम्मीद हो वहां आप एक बार तगादा जरूर करें और अपने काम में थोड़ा मेहनत लगाइए। आज आपको आर्थिक लाभ मिले ऐसी स्थिति बनती है। देवी कवच का पाठ करना आपके लिए बहुत लाभकारी होगा। काले रंग के वस्त्रों के प्रयोग से आज आपको भी बचना चाहिए। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों को किसी भी प्रोजेक्ट में पैसा लगाने से पहले अच्छे तरीके से सोच विचार, सलाह मशवरा करके उस काम के बारे में, उस विषय के बारे में जानकारी चारों तरफ से प्राप्त करके ही आपको श्री गणेश करना चाहिए। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ करना आपके लिए हितकारी होगा। आत्मविश्वास में कमी ना होने दें। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों को आज मन में भटकाव की स्थिति रहेगी, एकाग्रता की कमी रहेगी, यानी लैक ऑफ कंसंट्रेशन की स्थिति रहेगी। पुरानी असफलताएं, पुरानी बातें, पुराना कुछ वाद विवाद, टेंशन जो है वो दिमाग में घूमता रहेगा, तो उससे बचने की जरूरत है। दशरथ कृत शनि स्तोत्र का पाठ करना आपके हित में रहेगा। किसी की निंदा आप न करें।
तुला राशि, आज आपको अपने काम को ऑर्गेनाइज्ड वे में करने की आवश्यकता होगी। वाल्मीकि जी द्वारा रचित भगवान गणेश के स्तवन का पाठ करते हैं तो आपको लाभ ज्यादा मिलेगा। किसी भी तरीके के लड़ाई झगड़े में, तनाव की स्थिति में आप न पड़ें। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए आज कुछ नए प्रोजेक्ट पर आप काम करेंगे जिसमें आपको भविष्य में बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। ये प्रोजेक्ट आपको बहुत अच्छा फायदा, बहुत अच्छा नाम और धन दोनों दे सकते हैं। चंडी कवच का पाठ कर लेना आपके हित में रहेगा। भाई बंधु के साथ वाद विवाद आप न करें। धनु राशि, धनु राशि वाले जातक लोगों को आज कार्यक्षेत्र में कुछ कठिनाई की स्थिति, कुछ तनाव की स्थिति, कुछ सहकर्मियों से वाद विवाद या मनमुटाव की स्थिति आ सकती है, तो अपनी बुद्धिमत्ता से, समझदारी से ऐसी परिस्थिति से पार पाइए, उससे उलझ मत जाइए। श्री कृष्ण सहस्त्रनाम स्तोत्रम का पाठ आज भी आपके लिए हितकारी है। वाहन का प्रयोग बहुत तेज गति में आप न करें। मकर राशि, मकर राशि वाले जातक लोगों को आज परिवार के वाद विवाद को बहुत सूझबूझ से, समझदारी से आपको दूर करना होगा। आज आप अपनी अगर वाक चातुर्य का यानी बात करने की कला का सही तरीके से इस्तेमाल करें तो बिगड़ता हुआ काम दोबारा आप बना सकेंगे। श्री गोपाल सहस्त्रनाम स्तोत्रम का पाठ करना आपके लिए भी बहुत लाभकारी है। बड़ों का दिल ना दुखाएं, ऐसा कोई भी काम न करें। कुंभ राशि, कुंभ राशि वाले जातक लोगों को आज कुछ नए काम के बारे में प्लान करना, नए लोगों से मिलना, अपने सामाजिक लोगों का जो आपका सर्किल है उसमें थोड़ा सा विस्तार करना सोशल सर्किल में आपको बहुत अच्छा फायदा दे सकता है। तो अपने सामाजिक दायरे का, क्षेत्र का विस्तार करिए। भगवान राम की पूजा आराधना, राम रक्षा स्तोत्र का पाठ आपके लिए बहुत ही लाभकारी होगा। अब बात मीन राशि की। मीन राशि वाले जातक लोगों को आज कहीं भी रुपया पैसा लगाने से आपको बचना चाहिए। खासतौर पर रियल एस्टेट या शेयर बाजार में आप इन्वेस्टमेंट न करें, बहुत बड़ा आर्थिक नुकसान आपको मिल सकता है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए आपको भगवान श्री हनुमान की पूजा आराधना बहुत ज्यादा लाभ देगी और किसी भी तरीके के झगड़े की स्थिति से आज आपको बचना चाहिए। तो मित्रों, ये तो बात रही आज के बारह राशि की। हमने जाना कि राशि और ग्रह नक्षत्र के लक्षण क्या कहते हैं, दिन कैसा बीतने वाला है और इसको ठीक करने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम बात करेंगे आज के महा उपाय की और जानेंगे कि वास्तु का ऐसा कौन सा सरल सुझाव है जिसको जीवन में अगर प्रयोग में लाया जाए तो आपको धन और लंबी आयु यानी अच्छा स्वास्थ्य, अच्छी उम्र प्राप्त हो सकती है। घर में पूर्व की दिशा की ओर जब भी आप भोजन करें अपने घर में तो प्रयास ये करें कि पूर्व दिशा की ओर मुख करके आप भोजन करें। इससे आपको आयु यानी लॉन्गिविटी, अच्छा स्वास्थ्य, अच्छी उम्र और दक्षिण दिशा की ओर अगर आप मुख करके भोजन करते हैं तो इससे प्रेत, पश्चिम दिशा की ओर मुख करके भोजन करने से रोग और उत्तर दिशा की ओर मुख करके भोजन करने से धन और आयु की प्राप्ति होती है।
तो आपको ध्यान ये रखना है कि जब भी आप अपने घर में या कहीं भी भोजन करते हैं, जहां आप रेगुलर, जैसे आप अपने ऑफिस में अगर आप लंच कर रहे हैं, तो आपको ध्यान ये रखना है कि आपका फेस हमेशा या तो ईस्ट हो, पूर्व दिशा की ओर हो, या नॉर्थ की तरफ हो। अगर आप पूर्व दिशा की ओर मुख करते हैं तो आपको अच्छी हेल्थ, अच्छी आयु, लॉन्गिविटी प्राप्त होती है। उत्तर दिशा की ओर मुख करके आप भोजन नियमित करते हैं, पानी वानी पीते हैं, तो आपको आयु के साथ साथ धन की भी प्राप्ति होती है। पश्चिम दिशा की ओर अगर आप मुख करके भोजन करने की आपकी आदत है तो इससे जो है आपको रोग की प्राप्ति होगी। और दक्षिण दिशा की ओर मुख करके भोजन करना बहुत अच्छा नहीं, बहुत ही अशुभ माना गया है, क्योंकि दक्षिण जो दिशा है वो हमारे यहाँ अशुद्धि का भोजन, जब किसी की घर में डेथ होती है तो वो जो दस दिन की क्रिया होती है उसमें दक्षिण मुख भोजन होता है और दक्षिण मुख भोजन बनता भी है। तो इसीलिए कहा गया कि प्रेत की प्राप्ति होती है। आप जो है जीवन में हमेशा परेशान रहेंगे, आपकी मेहनत कभी भी सफल नहीं होगी, आपका स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहेगा, तो इससे बचना चाहिए, इसको एक अपनी हैबिट बनाइए। तो मित्रों, आशा करता हूं कि ये छोटे-छोटे उपाय और सुझाव आपको बहुत पसंद आते होंगे। आप सभी से आग्रह है कि आप जब भी मेरे वीडियोस देखते हैं तो इन्हें लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमस्कार।
जटिल समस्या हो या भाग्य बाधा हो, व्यापार, नौकरी, शादी की समस्या, career की चिंता हो या वैवाहिक जीवन में हो सुख का अभाव, पाइए अपनी समस्त ज्योतिष्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमत्कारी, प्रभावशाली समाधान। एक जाना माना और विश्वसनीय नाम आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी। काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिष्ठित और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त राज ज्योतिषी परिवार की आठवीं पीढ़ी के ज्योतिषी और वास्तु शास्त्री आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी के द्वारा व्यक्तिगत या फिर फोन पर अपॉइंटमेंट लेने के लिए कॉल करें nine eight one eight three double zero one four six, double nine nine zero seven two four one three one या फिर ईमेल करें sharma dot vaibhav at the rate Gmail dot com पर।